नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चीर परीचित दोस्तों पस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महतो पूर्ण जानकारी को ले करके जिहां सोते वक्त लहसुन बस दस दिन खाया और वो बहुत खुश हैं लहसुन का प्रियोग दुनिया के लगभग हर देश में किया जाता है इसका प्रियोग हर जगह खाना बनाने और मसाले के रूप में किया जाता है लहसुन स्वाद बढ़ाने के साथ ही और शदी के रूप में भी प्रियोग किया जा सकता है लहस्ण का सेवन करने से बहुत सारी बीमारियां शरीर से गायब हो जाती है है आज हम आपको बता रहे हैं कि सोते वक्त लहस्ण खाने से आपको क्या क्या लाव मिलता है सोते वक्त लहसुन खाने से आपको क्यालाब होता है यह जानना बहुत जरूर है क्योंकि लहसुन बहुत ही गुड़कारी और शदी है लहसुन में विटामिन A, B कमप्लेक्स और विटामिन C भरपूर मातरा में पाया जाता है और इसके साथ ही लहसुन में और भी बहुत से ऐसे खनीज तत्व पाए जाते हैं जो हमारे शरीर के लिए बहुत ही आवश्यक होते हैं इसके नियमित सेवन से शरीर में तिनों दोश यानि कि वात, पित और कफ संतुलित होते हैं और शरीर आने वाले रोगों से लड़ने के लिए मजबूत बनता है यानि कि आपकी इम्मिनिटी पुष्ट होती है यह एक बहुत ही उत्तम रासायन भी होए लहसुन में ऐसे तत्व पाये जाते हैं जिससे यह हमें पेट के होने वाले कैंसर से बचाता है लहसुन के उपर होने वाली आधुनिक रिसर्चों के अध्यान से पता चलता है कि यह शरीर में कैंसर को पैदा करने वाले हानिकारक फ्री रेडिकल तत्वों को नश्ट करता है जिसके कारण भविश्य में कैंसर होने की संभावना बहुत कम हो जाती है। सोते वक्त लहसुन खाने के लाभम अब आपको बता रहे हैं। अगर आपको ठंड लग गई है तो रात को सोते समय आप मातर दो लहसुन खाकर सो जाईए। इससे आपको ठंड से तुरंद रहत मिल जाएगी। लहसुन शरीर में सित प्रधान वायू का शमन करता है और जरूरी उश्मा पैदा करता है जिसकारण ठंड से ग्रस्त शरीर को आराम मिलता है और सर्दी का प्रकोप कम होता है। लहसुन के रस का सेवन आपके खून में कोलेस्टरोल के ऑक्सी करण को रोकता है। लहसुन के जयादा बढ़ जाने पर आपको सोते वक्त लहसुन की दो कलियां जरूर खानी चाहिए। जिन लोगों को ब्लड प्रेशर से संबंधित कोई समस्या है उन्हें लहसुन का सेवन जरूर करना चाहिए। हमारे हाई बलड प्रेशर को कम करता है लहसुन सभी तरह के हरदय विकारों के लिए बहुत उत्तम माना जाता है जिस कारण से बढ़े हुए रक्त चाप की दशा में इसका सेवन विशेश रूप से लाफकारी होता है सोते वक्त लहसुन खाने से मिलने वाले स्वास्थ लाभों की जानकारी वाला यह हमारा वाई सोबर आपको अच्छा लगे और लाफकारी लगे तो इससे क्रिप्या लाइक एंड शेयर जरूर करें आपके एक शेयर से किसी जरूरत मन तक सही जानकारी पहुंच सकती है और हमको भी आपके लिए और बेहतरीन वाई सोबर लेकर आने की प्रेना मिलेगी इससे तो इसलिए आपको अगर कोई जानकारी मिलती है तो इसको सेयर करना भी हमारा फर्च होता है ताकि सही जानकारी लोगों तक पहुंच पाए तो दोस्तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहदी महतो पूर्ण जानकारी को ले करके तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों